मैं हुसैन रज़ा, राष्ट्रीय महामंत्री विकलांग साथी ट्रस्ट और दिव्यांगम यूट्यूब चैनल की तरफ से आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। मैं आप लोगों को कुछ जानकारियाँ देना चाहूँगा, जिसकी वजह से सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बता दूँ कि एयरपोर्ट के ऊपर, हमारा लखनऊ का जो एयरपोर्ट है, उस एयरपोर्ट के ऊपर दिव्यांगों के लिए एक पार्किंग की व्यवस्था की गई है। अलग से, एक अलग से पार्किंग बनाई गई है, जिसमें दिव्यांग लोग अपनी, अपने वाहन जाकर के खड़े कर सकते हैं। वहाँ खड़े करके उनको आसानी से एयरपोर्ट के अंदर जाने के लिए व्यवस्था है, सुविधा हो सक, सुविधा मिली है। और ये हमें गवर्नमेंट का, एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने हमारे दिव्यांग भाई बहनों के लिए कुछ सोचा, उनकी सहूलियत के लिए, उनके, उनकी परेशानियों को देखते हुए उन्होंने दिव्यांगों के वाहन जो खड़े होने में काफ़ी दिक्कत होती थी, काफ़ी परेशानियाँ आती थीं, उसके लिए उस एयरपोर्ट की अथॉरिटीज़ का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने दिव्यांगों की परेशानियों को ध्यान में रखते हुए दिव्यांगों के लिए एक अलग से व्यवस्था की है, उनकी पार्किंग की व्यवस्था की है, ताकि वो लोग दिव्यांग लोग जो हैं अपनी, अपने वाहन उस पार्किंग में खड़े करके आसानी से एयरपोर्ट के अंदर जा सकें। और इसके साथ मैं आगे आपको, आप लोगों को, सभी लोगों को ये बात और बताना चाहूँगा कि आजकल जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने प्रधानमंत्री आवास योजना को की शुरुआत की थी, उसके प्रधानमंत्री आवास योजना के जिन लोगों के पास ज़मीन है, प्लाट है, टूटे हुए मकान है, जो भी है, मकान बनाने के लिए जो योजना है सरकार की, हमारी, हमारे यूपी गवर्नमेंट सरकार भी दे रही है, भारत सरकार की योजना है प्रधानमंत्री आवास योजना, उसके जिन लोगों के पास अपने प्लाट हैं, अपनी ज़मीन है, उनके नाम रजिस्ट्री है, और तो वो लोग, उन लोगों को, ऐसे जो लोग परेशान हैं जिनके पास मकान नहीं है मगर ज़मीन है, मकान बनाने के लिए उनके पास पैसा नहीं है, ऐसे लोग, ऐसे लोगों के लिए सरकार ने ये योजना चलाई है कि अगर उनके पास ज़मीन है तो सरकार उनको ढाई लाख रुपए का अनुदान देती है, ताकि वो लोग अपना मकान बनाकर अपना आशियाना बनाएं और उसमें जाके रह सकें। ये अनुदान है, इसकी कोई वापसी नहीं है, ये सरकार की तरफ से है। राज्य सरकार और भारत सरकार दोनों मिलके इस कार्यक्रम को चलाते हैं। तो आजकल मैं उन सभी भाई बहनों, चाहे दिव्यांग हों या और भी लोग हों, सामान्य लोग हों, सभी भाई बहनों को ये बताना चाहता हूँ कि आजकल जिनके पास ऐसे जो लोग हैं जिनके पास ज़मीन है, मकान बनाने के लिए पैसे नहीं हैं, मकान बनाना चाहते हैं, वो लोग डूडा जो आ, हमारे लखनऊ में हज़रतगंज में लीला सिनेमा के बगल में, जो लीला सिनेमा जहाँ पर पहले हुआ करता था, उसी के पास में चौपड़ अस्पताल है, उसी के पास में, उसी कैंपस में डूडा का ऑफिस है। तो आ, वहाँ जा कर के संपर्क करें और अपना फार्म सबमिट करें। उसमें फार्म में जो फार्म जो जमा होता है उसमें दो शपथ पत्र लगते हैं, आधार है, फैमिली का आधार, अगर महिला के नाम रजिस्ट्री है तो उसके शौहर का या उसके बच्चों का भी आधार साथ में लगता है, परिवार का आधार, सभी लोग अपना आधार है, और दो शपथ पत्र लगते हैं, आय प्रमाण पत्र है, निवास प्रमाण पत्र है, रजिस्ट्री की कापी है और आधार, बैंक का खाता है, फ़ोटो है, ये सब डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। नॉम बन जाते हैं। इसमें सारे डॉक्यूमेंट्स लगभग सभी के पास मौजूद रहते हैं, मगर सिर्फ एक आय और निवास जो है ऑनलाइन भी बनता है या नगर निगम से या तहसील तहसील से आय प्रमाण पत्र है, निवास प्रमाण पत्र बनता है। वैसे ज़्यादातर आजकल आसान हो गया है, जितने भी जन सुविधा केंद्र आ, सरकार ने खोले हुए हैं वहाँ से आप लोग आय प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र अपना बनवा लें और साथ में रजिस्ट्री की कापी, सभी के आधार, बैंक का खाता और दो शपथ पत्र और एक फ़ोटो, और जो प्लाट है उस प्लाट पे खड़े होकर के जिसके नाम रजिस्ट्री है, वो चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, अगर उसके नाम रजिस्ट्री है उस ज़मीन की, उस प्लाट की, तो वहाँ पे खड़े होकर के उसका एक फ़ोटो खिंचवा ले, वो फ़ोटो भी लगता है साथ में। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स तैयार करके आजकल फार्म डूडा ऑफिस में जमा हो रहे हैं। हम मैं सभी लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आप लोग डूडा ऑफिस से संपर्क करें और अपना फार्म तैयार करके वहाँ जमा कर दें, ताकि आपको ढाई लाख रुपए का जो अनुदान है, पहले पचास हज़ार मिलता है, फिर डेढ़ लाख मिलता है, फिर पचास हज़ार, फिर लास्ट में फिनिशिंग का टाइम मिलता है। इस तरीके से कुछ सिस्टम बनाए हैं सरकार ने। तो आप लोग अब अगर लेना चाहते हैं, उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं, ज़रूर उठाएं, जिनको ज़रूरत है वो लोग ज़रूर उठाएं इस फ़ायदे को। तो डूडा कार्यालय से संपर्क करें और जा कर के अपना फार्म कंप्लीट करके वहाँ पर जाके जमा कर दें, ताकि आपका आपको अनुदान मिल सके, आपका काम हो सके। और जल्दी ही, क्योंकि वक्त कम रहता है, कभी भी बंद हो जाता है, कब शुरू हुआ है अभी तो लोग जमा कर रहे हैं, वहाँ जाके स्वयं जमा कर दीजिए, उसकी रिसीविंग कापी ले लीजिए, उसके बाद आपका सर्वे होगा, सर्वे होने के बाद फिर वो आपका काम हो जाता है और आप अपना मकान बना सकते हैं, बना करके उसमें आप रह सकते हैं।
तो मैं सभी, इसमें सभी लोगों के लिए दिव्यांग दिव्यांग लोग जो हैं भाई बहन हैं, उनका कोटा भी है और नॉर्मल लोग भी हैं, सामान्य लोग भी हैं, जो भी हैं मतलब जिनको ज़रूरत है, जिनके पास अपने मकान नहीं है और ज़मीन है तो उनके लिए आप लोग ये स्कीम है तो आप लोग जाएँ, जो डूडा से संपर्क करें, अपना फॉर्म कंप्लीट करके डूडा में जमा कर दें ताकि इसका फ़ायदा आप लोगों को मिल सके। और साथ ही मैं एक ज़रूरी सूचना और भी आप सभी लोगों को देना चाहता हूँ कि कुछ शरारती तत्व, अराजक तत्व आजकल सक्रिय हैं, जो आपकी फेसबुक आईडी, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, वहाँ से उसको हैक करते हैं, वहाँ से आपके कांटेक्ट नंबर या और भी जो कुछ भी है वहाँ से उसको कलेक्ट करते हैं, उसका मिसयूज़ करते हैं और फिर वो परेशान करते हैं लोगों को, पैसों की डिमांड करते हैं। इस तरीके से कुछ शरारती तत्व आजकल सक्रिय हैं। इससे आप लोग होशियार रहें, क्योंकि वो लोग, उन लोगों के पास कोई काम नहीं है, वो सब इस तरीके से बनाते हैं। कभी कहेंगे मैं यूट्यूब से बोल रहा हूँ, कभी कुछ बोलते हैं, आपके ख़िलाफ़ ये है, आपके ख़िलाफ़ वो है, बनाते हैं, बना के आपको डराएंगे, धमकाएंगे, पैसे की वसूली करते हैं। तो ये ब्लैकमेलिंग का काम कुछ लोग कर रहे हैं, कुछ शरारती तत्व हैं जो इस तरीके की ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं। गिरोह हैं, पूरे पूरे गिरोह हैं, इसमें लेडीज़ भी हैं, जेंट्स भी हैं, सब लोग मिल कर के गिरोह बना करके काम करते हैं। तो आप, मैं सभी, आप सभी अपने दर्शकों को और बाकी जितने भी लोग हैं, सभी लोगों को मैं इस बात से आग्रह करना चाहूँगा कि आप लोग होशियार रहें ऐसे शरारती तत्वों से, इनसे होशियार रहें और कोशिश करें कि अपनी फेसबुक आईडी है या जो भी आईडियाँ आपकी हैं, जो भी सोशल मीडिया पे आप लोग काम कर रहे हैं, उसमें उसको थोड़ा सा सतर्क रहें, कुछ प्राइवेसी लगाएं, कुछ जो लॉक लगते हैं, जो लोग हैं उसको जो जानकार हैं, जो चला रहे हैं, उनको सबको पता है, तो वो लोग अपनी सोशल मीडिया की जो भी आपकी आईडीज़ हैं जिस पे आप लोग काम कर रहे हैं, उनको उसमें कुछ प्राइवेसी, कुछ सीक्रेट कोड या कुछ भी ऐसा लगाएं जिससे ये लोग उस आपकी आईडी में एंट्री ना करें, उसको हैक ना करें, उसका गलत मिसयूज़ ना करें। काफ़ी इधर शिकायतें मिली हैं लोगों की, लोग परेशान हैं इन लोगों से, मगर क्या किया जाए। बस बस मैं सभी लोगों को इस बात के लिए आगाह करता हूँ, होशियार करता हूँ कि आप लोग जो भी हैं, सभी लोग जो भी सोशल मीडिया से एक्टिव हैं, चाहे फेसबुक से हों, चाहे इंस्टाग्राम पे हों, ट्विटर पे हों, जो भी और भी बहुत सारे सोशल मीडिया के ग्रुप्स हैं जिस पे जो लोग काम कर रहे हैं, जो करते हैं, जुड़े हुए हैं, तो मैं सभी भाई बहनों को इस बात के लिए आग्रह करता हूँ, होशियार करता हूँ कि आप लोग अपनी अपनी आईडी में कुछ प्राइवेसी लगाएं, कुछ होशियार रहें, ऐसे शरारती तत्वों से होशियार रहें, क्योंकि ये लोग काफ़ी मेंटली टार्चर करते हैं। इनके पास कोई काम नहीं है, सिर्फ ब्लैकमेलिंग का काम, इनका धंधा यही है। ये लोग ब्लैकमेल करते हैं लोगों को, टार्चर करते हैं, मेंटली टार्चर करते हैं। इससे काफ़ी लोग परेशान हैं, काफ़ी लोग इस इनके शिकार बन चुके हैं और आगे भी बनते रहेंगे। इसलिए मैं आप सभी लोगों को इस बात से होशियार करना चाहता हूँ कि आप लोग होशियार रहें और अपनी सोशल आईडीज़ को कि कोई प्राइवेसी, कोई सीक्रेट कोड या कुछ भी जैसे भी लॉक करते हैं उसको लॉक करके रखें और इन लोगों से होशियार रहें। और साथ ही मैं आप लोगों को और बहुत सारी हमारे जितने भी मोटिवेटर्स हैं सभी के वीडियो आप लोग ज़रूर देखें। हमारा दिव्यांगम चैनल दिन पर दिन आगे बढ़ रहा है। हमारे सभी मोटिवेटर्स नई नई सूचनाएं, नए नए प्रोग्राम्स लेकर के आ रहे हैं। हमारे दर्शक उनके वीडियोस को देख रहे हैं, उनका हौसला बढ़ा रहे हैं। मैं सभी अपने मोटिवेटर्स का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और साथ ही साथ जो भी जितने भी दर्शक, जो भी दर्शक हमारे दिव्यांगम यूट्यूब चैनल के वीडियोस को देख रहे हैं, मैं उन सभी लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि वो लोग हमारे मोटिवेटर्स का हौसला बढ़ा रहे हैं ताकि वो और भी नए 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 वाक़यात, नए नए किस्से, नए नए कहानियाँ, नई नई सूचनाएँ, नई नई जानकारियाँ आप लोगों को देते रहें। और इसमें हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय विष्णुकांत मिश्रा जी का बहुत बड़ा सहयोग है। वो बहुत मेहनत करते हैं और काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। उनका जज्बा, उनका हौसला, उनके सब, उनको सलाम करता हूँ। और मैं अभी सभी मोटिवेटर्स को सलाम करता हूँ, नमन करता हूँ। और इसी के साथ मैं विदा लेना चाहूँगा और मैं फिर आपसे सभी दर्शकों से फिर से आग्रह करता हूँ, फिर से विनती करता हूँ कि आप लोग हमारे मोटिवेटर्स, हमारे सारे वीडियोस देखें, उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हम कुछ लिखें ज़रूर, कुछ भी ना कुछ ना कुछ कमेंट्स ज़रूर करें, ताकि हमारे जो मोटिवेटर्स हैं, जो लोग वीडियो बना रहे हैं, उनको पता चले कि वो क्या चाहते हैं, आप किस तरह के वीडियोस और चाहते हैं। इसी के साथ मैं आपने सभी मोटिवेटर्स का, सभी जो हमारे दर्शक हैं, सभी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। नमस्कार।